जय माता दी, जयकारा शेरा वाली दा, बोल सच्चे दरबार की जय। इस वीडियो में हम ज्वाला माता मंदिर के बारे में जानेंगे। इससे पहले एक वीडियो बनाई है nainadevi मंदिर की, जो जिसमें हमने बताया है कि माता सती का कौन सा भाग कहाँ पर गिरा है और उस जगह का नाम क्या है। वो पूरी डिटेल उस वीडियो में दी हुई है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ जाकर उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। ज्वाला देवी की ज्वाला से संबंधित दो पौराणिक कथा हैं। एक तो है akbar और ध्यानु भक्त की, दूसरी है गोरखनाथ की। दोनों की कथाएं हम इस वीडियो में कवर करेंगे, लेकिन अगर उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन तो ज़रूर दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ज्वाला देवी मंदिर में बिना तेल और बाती के नौ ज्वालाएं जल रही हैं। वो माता के नौ स्वरूपों का प्रतीक है। मंदिर की जो सबसे बड़ी ज्वाला जो जल रही है वो ज्वाला माता है, और जो अन्य आठ ज्वालाओं के रूप में है वो है माँ अन्नपूर्णा, माँ विंध्यवासिनी, माँ चंडी देवी, महालक्ष्मी, माँ हिंगलाज माता और देवी माँ सरस्वती, माँ अंबिका और माँ अंजी देवी। ये आठ देवी हैं जो वहाँ पर ज्वाला के रूप में अभी भी हैं। माँ ज्वाला देवी के मंदिर का निर्माण सबसे पहले राजा भूमिचंद ने करवाया था। इसके बाद 1835 में महाराजा रणजीत सिंह और राजा संसार चंद ने इसका पुनर्निर्माण करवाया था। ब्रिटिश साम्राज्य के दौरान मंदिर की ज्वाला जानने के लिए ज़मीन के नीचे दबी हुई ऊर्जा का पता लगाने के लिए बहुत कोशिश की गई, लेकिन कुछ हाथ नहीं लगा। आज़ादी के बाद भी कई वैज्ञानिकों ने ज्वाला की जड़ का पता लगाने की कोशिश की है, लेकिन कोई जानकारी उनको नहीं मिली है। तो यही बातें सिद्ध करती हैं कि मंदिर से निकलती ज्वाला का रहस्य आज भी बना हुआ है और ये चमत्कारी ज्वाला है। ज्वाला देवी के मंदिर के संबंध में जो कथा akbar और ध्यानु जी की है वो उसके बारे में अब हम जानते हैं। यो ये टाइम होगा 1542 से 1605 के बीच का, जब akbar दिल्ली का राजा हुआ करता था। ध्यानु भक्त माता का बहुत बड़ा भक्त था। एक बार देवी के दर्शन के लिए वो अपने गांववासियों के साथ ज्वाला जी के दर्शन के लिए निकला। जब उसका काफिला दिल्ली से गुजर रहा था तो akbar के सिपाहियों ने उसे रोक लिया और akbar के दरबार में पेश किया। akbar ने तब ध्यानु से पूछा कि गांववासियों के साथ तुम कहाँ जा रहे हो? तो उत्तर में ध्यानु ने कहा कि वह जोतावाली के दर्शन के लिए जा रहे हैं। akbar ने कहा, तेरी माँ में क्या शक्ति है, वो क्या कर सकती है? तब ध्यानु ने कहा कि वो संसार की रक्षा करने वाली है, ऐसा कोई कार्य नहीं जो वो नहीं कर सकती। तब akbar ने बोला कि चलो आज तुम्हारी माता की शक्ति को देखते हैं और तुम्हारी भक्ति की भी परीक्षा लेते हैं।
मैं तुम्हारे घोड़े का सर कटवा दूंगा, अगर तुम्हारी माता में इतनी शक्ति है तो इस घोड़े का सर जोड़कर दिखाए, इसे जीवित करके दिखाए। तब ध्यानु ने माता का ध्यान किया और माता से कहा, हे माँ, आज मेरी लाज रखो और इस घोड़े को जीवित रख दो। माता ने उस घोड़े को जीवित कर दिया, उसका सर और धड़ फिर से जोड़ दिया। तब akbar को लगा कि शायद कुछ है, इसमें कोई शक्ति है। तब तब akbar ने वहाँ के बारे में पता किया कि वहाँ पर ऐसी ज्वाला जलती है जिसके बारे में कोई नहीं जानता कि वो कैसे जलती है। तो akbar ने उस पर पानी डलवा दिया, वो ज्वाला तब भी नहीं बुझी। तो एक नदी लेकर आया, उसका रुख ज्वाला की तरफ कर दिया, तब भी नहीं बुझी। तब akbar को लगा कि हाँ, ये सच में कोई शक्ति है जो यहाँ पर ज्वाला जल रही है। तो akbar वहाँ पर माता के दरबार में गया, ज्वाला जी, और वहाँ पर सोने का छत्र चढ़ाया। तब माता ने वो छत्र स्वीकार नहीं किया और उस छत्र को गिरा दिया और गिरने से वो किसी और धातु में बदल गया। आज भी वो छत्र उस मंदिर में अभी भी है, आप देख सकते हैं। ये धातु कौन सी है आज तक किसी को कुछ पता नहीं चला है, कोई नहीं जानता। ये मंदिर के अंदर का नज़ारा है, बहुत ही प्यारा बना हुआ है। चलिए यहाँ अंदर जाकर देखते हैं क्या है। ये एक अलग से रूम बना हुआ है जो माता रानी के सोने के लिए तैयार किया जाता है। यहाँ माता रानी का पूरा बिस्तर तैयार किया जाता है, माता रानी को सुलाते हैं। ये देखिए सामने ये बिस्तर है, ये बहुत प्यारा सजाया जाता है फूलों से, बहुत प्यारा, बहुत प्यारा लगता है अंदर जाकर, बहुत शांति मिलती है अंदर जाकर मन को। ये लोग बैठे भी हैं, आराम कर रहे हैं वहाँ बैठकर कुछ लोग। चलिए अब दूसरी कथा के बारे में जानते हैं जो प्राचीन काल से माँ के एक अन्य भक्त थे गोरखनाथ, जो माँ की दिल से सेवा करते थे। एक बार गोरखनाथ को भूख लगी, तब उन्होंने माता से कहा कि आप आग जलाकर पानी गर्म करें, मैं भिक्षा मांग कर आता हूँ। माँ ने कहे अनुसार आग जलाकर पानी गर्म किया और गोरखनाथ का इंतज़ार करने लगी। इंतज़ार आज भी चालू है क्योंकि गोरखनाथ कभी लौट कर नहीं आए। कहते हैं माँ आज भी ज्वाला बनकर अपने भक्त का इंतज़ार कर रही है वहाँ पर। आइए गोरखनाथ मंदिर के अंदर से दर्शन करवाते हैं आपको। बहुत प्यारा मंदिर बना हुआ है, ये देखिए बहुत प्यारी प्यारी फ़ोटोज़ लगी हुई हैं अंदर, जो चित्र जिनको बोलते हैं बहुत प्यारे हैं ये। और ये माता रानी की वहाँ पर बहुत बड़ी प्रतिमा है जिसको देखकर दिल खुश हो जाता है। बहुत अच्छे से दर्शन किए हमने माता रानी के वहाँ पर। ये गोरखनाथ डिब्बी का मंदिर है। यहाँ से तीन चार सीढ़ियाँ नीचे उतर कर जाना होता है और ये बाहर आते हुए, क्योंकि अंदर तो कैमरा अलाउड नहीं है तो हम अंदर के दर्शन आपको नहीं करवा सकते थे, तो उसके लिए आपको खुद ही जाना होगा दर्शन के लिए। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर वीडियो पसंद आई, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल बटन तो ज़रूर दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। Jai Mata Di.